दोस्तो पेटियम से अब तक मैं रेफर करके 70,000 याने कि 70,000 से भी जादा पैसे अर्म कर चुका हूँ लेकिन यहाँ परना अभी एक प्रॉब्लम आ रही है जब भी आप पेटियम एप्लिकेशन को किसी अपने फ्रेंड्स को या फैमिली मेंबर को सेर करते हैं तो उसके बाद आपको उसका कैस बैक नहीं मिलता है यहाँ पर मुझे भी प्रॉब्लम फेस करनी पर रहे थी तो मैंने सूचा क्यों नहीं मैं आपके लिए प्लॉपर एक वीडियो बनाओ जिसमें मैं आपको यह बता सकूँ कि आखिर आपको रैफर करने के बाद पेटे में कैस बैक क्यों नहीं मिल रहा है और कैसे आपको पेटे में कैस बैक मिलेगा सारी प्रॉब्लम का सॉलिशन मैं आपको यहाँ पर बता हूँगा वीडियो को ध्यान से और पूरा दिखना इसकी बिल्कुल मत करना क्योंकि गाईज अगर आप स्किप करोगे तो आपको समझ में नहीं आएगा और आप जो है सारी इंफर्मेशन मिस कर जाएंगे हेलो गाईज मिरे नाम नवीन है आप देख रहें आपका अपना हीटूब चैनल हमसफर टैक तो चलिए सीखते हैं अभी गाईज यहाँ पर मेरे पास एक्जामपल के तोर पर दो मुबाइल फोन हैं ताकि मैं आपको बहुत ही इजी तरीकी से समझा पाऊं कि आखिर ये काम कैसे करेगा ये प्रॉब्लम सॉल्ब कैसे होगी अभी तुस्तों ने अपने मुबाइल फोन पर पेटे मैप को उपन कर लिया है simply आप करते क्या होंगे या तो आप पेटे मैप में नीचे जाते होंगे और यहाँ पर एक options है refer and earn का या फिर हो सकता है आप यहां के अलावा जो है दूसरा एक तरीका है refer करने का back करते हैं सबसे उपर आपको left side profile दिख रहा है और यहाँ पर भी आपको दिखता है refer and earn यहाँ पर आप options पर जाते होंगे तो आप definitely normally आप वर्टसब या Facebook जिसके तुरू भी आप link को share करते होंगे जिस तरीके से मैं आपको example बता रहा हूँ मैंने यहाँ पर वर्टसब के तुरू जो है link share किया अब आपका friend क्या करेगा अपने mobile phone पर जो है उस application को download करेगा चलि हम दूसरे mobile phone पर आपको दिखाते हैं तो यहाँ पर guys मैं आच चुका हूँ अपने दूसरे phone पर और यहाँ पर link मुझे वर्टसब के तुरू मिल चुका है simply मैं यहाँ पर link के उपर क्लिक करूँगा और जैसे link पर क्लिक करता हूँ यहाँ पर इस तरह के से automatically यह Google Play Store पर हमको redirect कर दिया जाता है अब यहाँ पर आप जब link से Paytm app को download करते हैं यह फिर आप अपने friends से download करवाते हैं तो simply उनको ना Paytm app को आपके link के तुरू download करना है और जैसे normally जो है login करते हैं वैसे ही उनको यहाँ पर अपने mobile number से login करना है चलिए हमने Paytm app को open किया अब यहाँ पर दूस्तों हम login हो चुक है Paytm app के उपर तो अभी आपको अपने friends को या family member को जिसको भी Paytm refer कर रहे हैं आप उनको कहना है कि सबसे पहले अपना bank account को link कर ले bank account को link करना बहुत ही असान है सबसे उपर आपको left side में profile का icon नजरा रहा है क्लिक करेंगे और यहाँ पर UPI and payment settings के उपर आप क्लिक करना है और यहाँ पर bank को select करके अपना mobile number को verify करके bank account को यहाँ पर link कर देना है उसकी बाद guys अब आपको एक काम करना है सबसे पहले आप जिनको भी refer कर रहे है paytm app को उनको आपको बोलना है कि paytm app को open करके सबसे उपर यहाँ पर एक search का icon है यहाँ पर click कर लेंगे और यहाँ पर search करेंगे refer यहाँ पर paytm ने अभी हाली में इस conditions को change कर लिया guys यहाँ पर नया update आया है और यहाँ पर देख सकते हैं आपकी यहाँ पर दिया गया है referral code simply आपको referral code की उपर click करना है जैसे click करेंगे यहाँ पर आपको अपना जो referral code है paytm का वो आपको डलवाना है अपने friends को या जिनको भी आप refer कर रहें paytm app को अब दोस्तों आपके मन में confusion होगा कि हमें अपना referral code कैसे पता करना है तो simply यहाँ पर refer and army जब आप जाते हैं न तो यहाँ पर आपको सामने नजर आता है share your referral code यहाँ पर आपको आपका referral code मिल जाएगा और दोस्तों अगर आपने paytm app को अब तक download नहीं किया है तो आप video को discussion में जाकर paytm app को download ज़रूर करेगा उसके बाद जो है हमारा referral code भी आप use करना नीचे आपको description में referral code भी मिल जाएगा अब यहाँ पर हमने जिनको भी refer किय था उनको हमने बोल दिया है कि simply आप यहाँ पर जो है referral code को enter कर लो enter करने के बाद उनको submit करना है जैसे वो submit करेंगे ना यहाँ पर आपको भी cashback मिलेगा और जिनोंने आपको refer किया paytm app को उनको भी cashback मिलेगा हालकि guys यहाँ पर आप दिखीगा यहाँ पर अभी invalid दिखा रह है सबसे पहली चीज कि आप जो है अपने दोस्तों को अपनी लिंक के थ्रू पेटे मैप को refer करेंगे दूसरी चीज कि आपको अपने friends को बोलना है जिनको भी आप refer करने पेटे मैप को कि वहाँ पर आपका referral code enter कीजे तभी आपको cashback मिलेगा और तीसरी condition guys यह है कि उनको ना पहली payment यानि कि जब वह link से download करने के पेटे मैप को तो उनको referral code enter करने के बाद दूसरा process और तीसरा है कि first transaction उनको complete करनी होगी जैसे कि या तो आपको एक रूपे send कर सकते हैं या वो mobile recharge कर सकते हैं या वो bill payment कर सकते हैं कुछ भी करना हो पेटे मैप से पहली transaction complete करना ज़रूरी ही है तब ही आपको cashback मिलेगा और हाँ guys एक बात और मैं आपको बता दूँ कि बहुत सारे दोस्तों के मन में confusion नहींता कि यार वो क्या करें कि अपने phone से पेटे मैप को हटा दें डिलीड कर दें उसके बाद दुबारा से इंस्टॉल करें और दुबारा से वो ना अपना द download है ना उसका cashback count नहीं होता है इस बात का आपको ध्यान अपना खास कर और जो पहली बार पेटे मैप को download करेगा आपके link के थूँ तब ही आपको cashback मिलेगा आपको वीडियो कैसे लगी comment करके जरूर बताएगा और वीडियो को like और share जरूर कीजिएगा